सुप्रभार प्यारे बच्चो, बच्चो आपने व्यंजन क क की कहानी सुनी और उसे लिखने का अभ्यास किया तो बच्चो आप बारी हैं व्यंजन क क के चित्रों को बनाने की तो तयार हैं आप व्यांजन क के चित्रों को बनाने के लिए और उनमें रम भरने के लिए चलो बच्चों अब हम लिखेंगे व्यांजन क और व्यांजन क लिखने के बाद हम डालेंगे आज की डेट जो है 9.4.2.1.21 और यहां लिखेंगे हम क्लासवर्प C.W तो बच्चों अब हम बनाएंगे क से कप सबसे पहले हमने बनाया ऐसे एक रेखा और इसी को जोडते हुई डूसरी रेखा और अब हम बनाएंगे थोड़ी तिरची रेखा एक और तिरची रेखा और दोनों को जोड़ेंगे और अब हम बनाएंगे कप का हैंडल तो देखो बच्चों बन गया कप अब हम बनाएंगे क से कलम तो एक तिरची रेखा उसके सामने एक और दूसरी तिरची रेखा दोनों को जोड़ेंगे नीचे से भी जोड़ेंगे और अब बनाएंगे इसकी निब और कलम का बनाएंगे इस प्रकार हैंडल तो हमारी कलम बनकर तयार है क से कलम जिससे आपकी मैम आपका कारे चेक करती हैं अब हम बनाएंगे करसे किताब तो सबसे पहले हमने बनाई एक सीधी खड़ी रेखा एक लेटी रेखा फिर एक और सीधी रेखा अब इसको जोड़ेंगे इस प्रकार अब उपर बनाएंगे एक तिरची रेखा और फिर एक सीधी रेखा फिर एक छोटी दिर्ची रेखा और आप बनाएंगे किताब के पेज तो इस प्रकार हमारी बन गई कह से किताब है ना अच्छी सुन्द किताब शाबाश आप बनाएंगे हम कह से कंगा आप सब बच्चों ने देखा है ना तो सबसे पहले एक सीधी रेखा और इसको थोड़ा सतिर्चा करेंगे फिर एक और रेखा अब इस रेखा को आगे लेकर आएंगे और सीधी रेखा के समान नीचे आएंगे और अब जोड़ेंगे और सीधी सीधी रेखाएं बनाएंगे और इस प्रकार बनाएंगे अपना कसे कंगा कसे कंगा तो देखा बच्चो कितने आसान है न सभी चित्र हमने क्या क्या चित्र बनाए है कसे कप कसे कलम कसे किताब और कसे कंगा आप बच्चो आप इन सभी चित्रों को बनाए और उनमें कलर कीजिए और अपनी मैम को बेजिए धन्यवाद बाई बाई बच्चो